हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स यहाँ पे मैं एक बात ज़रूर कहना चाहता हूँ कि जो कुछ लोग जो मन कस्तूरी रे मूवी है उसको मुझे पता नहीं वो बिग बॉस के हेटर है या तेजस्वी प्रकाश जी के हेटर्स है या कौन है, मुझे नहीं पता, या बॉलीवुड लवर्स है जो जिनको मराठी मूवीज़ को रोस्ट करना पसंद है या क्या, I don't know, कि वो कुछ फेक कलेक्शंस भी डाल रहे हैं, बोल रहे हैं कि कम कलेक्शन हुआ, ये हुआ वो हुआ। पहली बात तो पूरे नेट पे, पूरे के पूरे आप गूगल पे जाके देखोगे मन कस्तूरी रे का बजट और कलेक्शन सभी जगह पे अलग-अलग दिखाए गए हैं। मैं आपको सिर्फ ऑफिशियली कलेक्शन दे रहा हूँ। एक साइट है, अब नाम लेना ऑब्वियसली अलाउड नहीं रहता है यूट्यूब पे किसी भी साइट का कि पर्सनली, बट मैं ये ज़रूर कहूँगा कि सैकनिल्क ने तक इसका कलेक्शन नहीं दिया है, वो लोग तक ये नहीं कर पा रहे, ट्रेस कर पा रहे इसका कलेक्शन। अगर कोई साइट है जो मराठी मूवीज़ का कलेक्शन बहुत बारीकी से ट्रेड कर पाती है, तो अगर मैं वहाँ से दे रहा हूँ तो भाई आपको क्यों जलन हो रही है, क्यों लग रहा है कि भाई फेक है? I mean क्यों, I don't know the reason. Jealousy भी, जेलसी की भी हद होती है। क्यों आपको थोड़ा बुरा लग रहा है क्या कि तीन करोड़ का बजट वाली मूवी पहले दिन अगर एक करोड़ कर लेती है तो शायद ही, मतलब आपको मिर्ची लगी है या क्या बोलूँ मैं यार। वो स्टारडम है उसका, तेजू का स्टारडम है वो। और मुझे एक बात समझ में नहीं आता है कि ऐसी लड़की पे कैसे जेलस हो सकता है कोई कि जिसका कोई लेना देना नहीं। मतलब मुझे नहीं लगता है कि उसका कोई भी आ, हेट करने का भी उसके पास कोई रीज़न है। देखो भाई, प्रतीक के अगर कोई फ़ैन है तो मैं एक बात कहूँगा, अब प्रतीक खुद यार उसके साथ सीरियल में काम कर रहा है और आपको लगता है मतलब आप बेवजह फ़ैन होने के बाद, I mean प्रतीक के भी फैंस मैंने देखा है यार सपोर्ट करते हैं उसको। I don't know कि ये प्रतीक के फैंस या कौन से फैंस है, लेकिन ये बात ज़रूर है ये हिंदी वाले ही फैंस है, ये नहीं है, आ, मैंने जो देखा ये कोई मराठी फैंस नहीं है कि दूसरी मूवी चले इसलिए कर रहे, क्योंकि कमेंट्स इस टाइप के आ रहे कि वो तेजू के अगेंस्ट वाले कमेंट्स है, मूवी के अगेंस्ट वाले कमेंट्स मैंने नहीं देखे। तो I don't know भाई, ये वीडियो बनाने का रीज़न ये था, आप लोग ये बोलोगे कि भाई मैंने वो थिएटर रिस्पॉन्स वाला बात नहीं किया। देखो भाई आज वक्त नहीं था और संडे है कल, डेफिनेटली शाम को थिएटर रिस्पॉन्स वाला जो वीडियो है, शॉर्ट वीडियो अगर हो सके ना तो मैं आज भी डाल सकता हूँ। मेरे मतलब कुछ दोस्त दोस्त जो गए थे वो उन्होंने एक्चुअली आज देखी थी वो मूवी, तो डेफिनेटली थिएटर रिस्पॉन्स के वीडियोस मेरे पास आ जाएंगे होपफुली शॉर्ट्स का। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि वो भी कुछ यूट्यूबर्स होते हैं तो उनका मैं अगर मैं उनका ही शॉर्ट डाल दूँ, अगर वो मुझे फॉरवर्ड भी कर देते तो कॉपीराइट आ सकता है, इसलिए मैं अभी नहीं डालूंगा। लेकिन definitely I will give my best. कल शाम को मैं ट्राई करूँगा वो वीडियोस थिएटर रिस्पॉन्स डालने के, but according to me, I mean according to my friends जो आज गए थे, वो सिर्फ इतना ही बोले कि थिएटर्स में जो धमाका था वो सिर्फ दो मूवीज़ का था, कंतारा और बाद में मन कस्तूरी रे। I mean Ram Setu का कल भी धमाका था, आज थोड़ा सा कम हुआ और मन कस्तूरी रे सेकंड नंबर पे गई है। मतलब ट्रेंडिंग टॉपिक इन महाराष्ट्र अगर मैं मूवीज़ की ही बात करूँ ना तो एट प्रेजेंट मन कस्तूरी रे दो पे है। ऑब्वियसली कांतारा का क्रेज़ ही कुछ अलग है और आपको ये बात माननी ही पड़ेगी कि जो फैक्ट है वो फैक्ट है, झूठ नहीं बोलूँगा। बट दो पे बारह से पंद्रह मूवीज़ एट ए टाइम लड़ रही है एक दूसरे से, उसमें दो पे रहना, आर you kidding मी यार। एक सीरियल इंडस्ट्री की top most, obviously top most actress, लेकिन यही मैं चाहता था कि उसका एक क्रेज़ बना रहे, क्योंकि मुझे जितना जान मैं जितना जानता हूँ मराठी इंडस्ट्री को, वो हमेशा टैलेंट को उठाते हैं और अगर ये मूवी हिट जाती है ना तो वो टैलेंट को ऐसा उठाएंगे कि तीन से चार सालों में उसको मिनिमम तीन से चार मूवीज़ मिल जाएगी। ये मैं गारंटी बोल रहा हूँ, मराठी की बोल रहा हूँ मैं, इस टाइप की भाई। और इंडस्ट्री और क्वालिटी की बात करूँ ना, इनके पास सिर्फ बजट का प्रॉब्लम है, वरना इनके पास जो स्टोरीज़ है ना वो साउथ जैसी ही रहती है, साउथ से भी बेटर। बस इनका प्रॉब्लम है बजट। अगर इनको बजट तगड़ा मिल जाएगा ना तो वी एफ एक्स में भी ये कमाल कर सकते हैं। यही प्रॉब्लम है, बस पैसा वाला प्रॉब्लम है। बट आउटस्टैंडिंग भाई, जिस तरीके से रिस्पॉन्स मिला है, मैंने सुना है, I will try my best, कल डेफिनेटली थिएटर रिस्पॉन्स दूंगा। बट एट प्रेजेंट जो मेरे दोस्तों ने एक फील किया वो इतना ही कहा कि भाई कोई भी मराठी मूवी इससे पहले जितना हमें याद है, उन्होंने बोला था टाइम पास करके जो मूवीज़ आई थी उनका एक क्रेज़ था। रितेश देशमुख की भी एक मराठी मूवी आई थी, वो दो मूवीज़ थी रितेश देशमुख की, उसका एक क्रेज़ था। और इनफैक्ट सैराट का एक अलग ही क्रेज़ था। उसके बाद अगर किसी मूवी का क्रेज़ है तो भाई इस मूवी का क्रेज़ है मन कस्तूरी रे का। मतलब ये सोचो, इतने साल के इतिहास में इंडस्ट्री में अगर आप टॉप चार या पाँच में आती है वो मराठी के, तो भाई कोई जोक है, I mean it's not a joke, it's a history यार। तो भाई please share this video to all. और मैं एक ज़रूर कहूँगा, आप अगर तेजू के फैंस और अगर आउट ऑफ स्टेट वाले हो ना अगर, और नहीं देख पा रहे हो और ओ टी टी पे देखोगे, क्योंकि आप, आप आपके पास ऑप्शन नहीं है, करेक्ट, एटलीस्ट आप ट्राई करो मेरे वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाओ। क्या पता मतलब आ, अब अगर सोशल मीडिया पे पहुंचाते हो तो डेफिनेटली मराठी आ, इसमें भी जाएंगे वो, या फिर जो भी कोई महाराष्ट्र में हिंदी ऑडियंस है उनके तरफ वो वीडियो जाएंगे और वो आगे फॉरवर्ड कर पाएंगे। और ताकि ये मूवी का एक जो क्रेज़ है ना, हमें मिनिमम तीस चालीस दिन बना के रखना है। ट्राई टू अंडरस्टैंड, अगर उसको आप ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर दे देते हो ना तो उसकी एक ये बन जाएगी मराठी में कि भाई no we have to sign Tejasswi Prakash for this movie. एक वो जो एक बन जाता है ना नाम, वो अलग ही होता है। तो क्या पता आगे चल के बॉलीवुड का भी चांस बन जाए यार। और बॉलीवुड में भी हमें ऐसा नहीं चाहिए कि साइड एक्ट्रेस, हमें टॉप टॉप एक्टिंग उसका हमें देखना है। आज बहुत बढ़िया लगा, आ, मैंने उसके वीडियोस देखे तेजस्वी मैम जी के, एक्चुअली उनके वीडियोस देखे मैंने, आ, उनके पापा और मम्मी के साथ भी थे शायद, और करण कुंद्रा ने भी अपने पापा के साथ या उनके रिलेटिव है मुझे पता नहीं, उनके साथ ये मूवी को प्रमोट किया, काफ़ी बेहतर लगा। वो बॉन्डिंग तो अच्छी लगी, वो बात नहीं है, लेकिन फैमिलीज़ भी सपोर्ट जिस तरीके से कर रही है, फैंटास्टिक यार। अब फैंस की बात है, please share this video to all यार, एंड थैंक यू गाइस।